शीर खुरमा सेवई से बनने वाली एक ऐसी स्वीट डिश है जिसे आप खाकर इसकी तारीफ़ किए बिना नहीं रह पाएंगे। जिसको खाने को देंगे वो ही आपकी तारीफ़ करेगा। रबड़ीदार गाढ़ी गाढ़ी इस शीर खुरमा को देखकर आ गया ना मुंह में पानी। इसे बनाना बहुत ही सरल है, चलिए बनाते हैं इसे। शीर खुरमा में डालने के लिए मैंने थोड़े से मेवे लिए हैं। मुझे शीर खुरमा में जो मेवा डालनी है मैंने उन्हीं मेवा को लिया है। जैसे चार अखरोट गिरी ली है, सात से आठ बादाम, सात से आठ के ही लगभग काजू लिए हैं, एक छोटी चम्मच पिस्ता और एक छोटी चम्मच चिरौंजी। शीर खुरमा में मेवों का अपना अलग ही मज़ा है। शीर खुरमा में मेवे आप ज़रूर डालिए जिससे शीर खुरमा आपका अच्छा और स्वादिष्ट बने। जो मेवे आपके पास हों वो डालें। मेवों को आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब चिरौंजी को छोड़कर सबको हम बारीक बारीक काट लेंगे। सारी मेवा मैंने काट ली है, बस चिरौंजी को छोड़ा है। इनके साथ ही मैंने थोड़े से सूखे हुए छुआरे लिए हैं। आप इनकी जगह खजूर यानी डेट्स को भी ले सकते हैं। मैंने जो सूखे हुए छुआरे लिए थे वो काफ़ी कड़े हैं। इन्हें सॉफ्ट करने के लिए रात भर के लिए पानी में डाल दिया था जिससे ये फूल कर सॉफ्ट हो जाएं। अब इन्हें चाकू की हेल्प से काट कर इनके बीच की जो गुठली होती है उसको निकाल देंगे और इनके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। पानी में फूलने की वजह से छुआरे काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं जिससे ये आसानी से कट जाते हैं। अब ये देखिए मैंने इन छुआरों को काट लिया है। अब इन छुआरों को मिक्सी के हम सबसे छोटे वाले जार में डाल देते हैं। चार से पाँच बादाम, चार से पाँच ही हम इसमें काजू डालेंगे और आसानी से अच्छे से पिस जाए इसलिए हम एक से दो टेबल स्पून के लगभग पानी डालेंगे। जार को कवर करके इसको हम पीस लेते हैं। अगर पानी की ज़रूरत लगे तो डाल सकते हैं। हमने जो इसे पीसा है वो थोड़ा सा दरदरा है, यानी बिल्कुल महीन पेस्ट नहीं है, हल्का सा मोटा रखा है। इसमें हमने पीसते समय दो टेबल स्पून पानी और डाला था। आप इसका चाहें तो महीन पेस्ट भी बना सकते हैं। अब एक कढ़ाई ली है, इसमें हमने दो टेबल स्पून देसी घी डाला है। आप भी देसी घी का ही इस्तेमाल करें। घी के गर्म हो जाने पर इसमें सभी कटी हुई मेवा को डाल देते हैं। इनको धीमी आंच पर चलाएंगे। इन्हें हम तब तक चलाएंगे जब तक कि इनका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए। तेज़ आंच पर इन्हें बिल्कुल भी ना सेकें जिससे ये अच्छे सेकेंगे नहीं और ऊपर से बहुत जल्दी डार्क हो जाएंगे। मेवों में आप मखाना, गरी या फिर कोई दूसरी मेवा हो वो भी ले सकते हैं। मेवों को घी में इस तरह से हल्का सा फ्राई कर लें जिससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। अब ये हमारी मेवा अच्छे से सिक गई है, हल्का सा सुनहरा रंग भी आ गया है। कढ़ाई से हम निकाल लेते हैं इसको। अब जो ये कढ़ाई में घी बचा है उसमें हम महीन वाली सेवई को डाल रहे हैं। ये हमने 50 ग्राम के लगभग सेवई ली है। घी को आप चाहें तो एक चम्मच और डाल सकते हैं। सेवई हमने जो डाली है वो थोड़ी सी बड़ी है इसलिए हम चम्मच से दबाकर इसे छोटा कर रहे हैं। आप पहले ही तोड़कर छोटा कर लें फिर कढ़ाई में डालें। इन्हें हम धीमी आंच पर चलाकर हल्का सा ब्राउन कर लेंगे। अगर आपके पास रोस्टेड सेवई है तो वो भी आप हल्का सा घी में ज़रूर चला लें जिससे आपकी शीर खुरमा काफ़ी अच्छी बनेगी। शीर खुरमा के लिए आप पतली वाली ही सेवई लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सेवई को हमने घी में चला लिया है। अब इन पर भी सुनहरा रंग आ गया है तो हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं इसको भी।
ये काफ़ी पतली होती हैं, इसलिए इनको तेज़ आंच पर ना सेकें, धीमी आंच पर ही इन्हें सेकें। अब मैंने मोटे बेस वाली कढ़ाई ली है, इसमें हमने दो टेबल स्पून के लगभग पानी डाला है। अब हम इसमें डाल देते हैं डेढ़ लीटर दूध। पानी इसलिए डाला है कि दूध जो है नीचे से चिपकेगा नहीं। अभी हम दूध में उबाल आने का वेट करेंगे। ये देखिए दूध में हल्का सा उबाल आना शुरू हो गया है। हम चम्मच से इसको चला लेंगे। दूध को आप कोई भी ले सकते हैं, फिर चाहे वो फुल फैट वाला हो या फिर बगैर फैट वाला, दोनों से ही शीर खुरमा आपका काफ़ी अच्छा बनेगा। दूध को फुल फ्लेम पर उबालने के बाद फ्लेम को मैंने लो मीडियम कर दिया है। दूध को हमें गाढ़ा नहीं करना है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं सिवई को। पतली वाली सिवई है तो इसे बनने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। दूध में सिवई को डालने के बाद इसे हम चम्मच से चला लेंगे। दूध की मलाई को जो कढ़ाई के किनारे से चिपके उसे खुरचते जाएं और वापस से कढ़ाई में डालते जाएं, जिससे आपका शीर खुरमा गाढ़ा और रबड़ीदार बने। इसमें अब हम छुआरा, काजू, बादाम को जो पीसा था उसको डाल देंगे और चलाकर मिला लेते हैं। इसको डालने के बाद ही दूध काफ़ी जल्दी से गाढ़ा होना शुरू हो जाता है। अब ये देखिए मैंने इसको मिक्स कर लिया है। तो जो कटी हुई फ्राई की हुई मेवा थी उसको भी इसी समय डाल देंगे। अब इनको भी हम चला लेते हैं कुछ देर के लिए, लगभग 10 मिनट के लिए मेवों के साथ लो मीडियम फ्लेम पर इनको हम बनने देते हैं। बीच बीच में इनको आप ज़रूर चला लें जिससे ये बेस में चिपके ना। मेवे और सेवई जब धीरे धीरे पकते हैं तो ये धीरे धीरे गाढ़ा होना शुरू हो जाती है, जिससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। इसको ढककर बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ऐसे ही धीरे धीरे पक जाती है। बीच बीच में इसे चलाते जाना है जिससे ये बेस में चिपके ना। इसको हमने 10 मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर पका लिया है। तो ये देखिए अब काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। तो इसमें अब हम डाल देते हैं आधा छोटी चम्मच इलायची पाउडर को। इलायची पाउडर को जब भी आप डालें तो ताज़ा पीस कर ही डालें, तो इससे काफ़ी अच्छी सी खुशबू और फ्लेवर आ जाता है। लगभग हमारी शीर खुरमा बन के तैयार हो गई है, लेकिन अभी तक इसमें हमने मिठास के लिए चीनी या कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया है। आप चाहें तो इसमें चीनी को डाल सकते हैं स्वाद के अनुसार। इसको हम थोड़ा सा रिच और बनाने के लिए डाल रहे हैं एक चौथाई कप कंडेंस्ड मिल्क। इससे मिठास और गाढ़ापन दोनों ही आएगा। इससे काफ़ी अच्छा सा स्वाद आ जाता है। आप चाहें तो इसकी जगह थोड़ा सा खोया यानी मावा भी डाल सकते हैं और फिर इसको मिला लीजिए। अगर आप कंडेंस्ड मिल्क और खोया ना डालना चाहें तो ना डालें, सिर्फ स्वाद के अनुसार चीनी डालकर ही मिला लें। मैंने कंडेंस्ड मिल्क और छुआरा डाला है, इसलिए मैंने इसमें चीनी नहीं डाली है। इतनी सी ही मिठास मुझे परफेक्ट लगती है। दो मिनट बाद गैस को बंद कर लेंगे। अब ये हमारा शीर खुरमा बनकर तैयार है। ठंडा होने पर सर्व करेंगे। अगर ये हल्का सा ठंडा होने के बाद गाढ़ा हो जाए तो इसमें उबला हुआ दूध जो ठंडा हो गया हो इसमें डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को ठीक कर सकते हैं। जब भी कोई ख़ास मौका हो या फिर ऐसे भी खाने का मन करे तो आप इस तरह से शीर खुरमा को बना लीजिए। गाढ़ा, रबड़ीदार, स्वादिष्ट शीर खुरमा सबको पसंद आएगा। रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट करके अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिए।